हई अ अगर करें विलाज के तो सवी सिज्ट ऑप है किस थरीके से हम वेरेक्ल करेंगे सब्सक्राइल से एक है भाए बहुत सथारे तुट को सब्सक्राइब जो निसलिए मिलागेब जो इसको इसको सॉक्राइब है तो उसको मैं आपको आज ट्रिक्स बताऊंगा और पॉंसेट्स बताऊंगा जिससे आप इसली उन को सॉल कर पाएंगे ठीक है ओके तो आर फॉर्स्ट क्वेशन इस यह जो क्वेशन यह आपका एंसियाटिक आई है तो समझते हैं किस तरीके से प्वेशन क्या है है कि वी हैव त्री रजिस्टर्स आरवन आरडू आर्ड्री 6 ओम इच ठीक है टीन रजिस्टर्स हैं जिनके सब की वैल्यू कितनी है 666 एड आप यह तीं रजिस्टर्स हैं इन तीनों को इस तरीके से कंबाइन किया जाए कि मेरी जो वैल्यू है 4 ohms हो जाए, या फिर 12 ohms हो जाए, ठीक है, clear है, ओके, 12, वाला बात में करते हैं, पहले 9 करते हैं, ठीक है, 4 ohms and 9 ohms, अब देखते हैं किस तरीके से होगा ये, ओके, नाओ, इस question को solve करने से पहले, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, कि किस तरीके से जब भी आपको 3 resistors given तो आप किस तरीके से combinations बना पाएंगे, ठीक है, how much combinations we have with 3 resistors, okay, अब उनकी value क्या है, क्या हो सकती है, वो second thing है, सबसे पहले हम ही जानना है, कितने combinations हम बना सकते हैं, ठीक है, तो पहले दिखो, first, पहला होगा, कि वही तीनों जो है, वो series में connected है, R1, R2, R3, यह, okay, second क्या होगा, कि तीनों, parallel में connected है, okay, R1, R2, R3, okay, third one is, दो series में है, और इन दो के साथ, एक जो है, वो parallel है, वो पार्लेल है, वाज़ताब R1, R2, R3, ठीक है, अब आप यह कहा है, सब्सक्राइब सर, R1, R2 ही क्यों, R2, R3 भी तो हो सकते है, R1 यहां हो सकते है, क्योंकि है, यहां पर फरक नहीं बड़ेगा, अगर वेल्यू ज़ग होती है, तो, कॉम्बिनेशन यह ही होता, लेकिन, वेल्यू सब्सक्राइब होती है, समझा रहे है, तो भाई, R1, R2 हो गया, फिर R2, R3 हो गया, फिर R3, R1 हो गया, ठीक है, इसी तरीक से यह चीज़ता है, क्योंकि है, एक हो गया, एक हो गया, इनके साथ, सीरिस, ठीक है, R1, R2, R3, एक है, अब हम इन सब की वैल्यू निकालने की कोशिश करेंगे, याद रख्या रखना है, आपको, Equalant Resistance, Total Resistance, Net Resistance, Final Resistance, इन सब का मदलब सेम ही है, कि आपको Total Resistance काल्कुलेट करना है, लिए रहे है, ओके, सब्सक्राइब करना है, इन दोनों के सब्सक्राइब कर रहा हूं, अब इन में से कोई 4 हो सकता है, और इनी में से कोई 9 हो सकता है, ठीक है, अब कौन सा होगा वो देखता है, ओके, आपको, अब सकता है, पर रहे हैं, क्योंकि तीनों सीरीस में हैं, तो मैं डिरेक्ट फॉर्मूला लगा सकता हो, और 1, और 2, प्लस रही, अचलिक, आप इस 6 प्लस 6 प्लस 6, इत मींस 18 होल्स, प्लियर है, तो मतलब यह तो हमारा नहीं है, यह तो बहुत क्लियर हो गया, इसकी जो वेल्यू आई है मेरे पास वो क्या आई है 18 ओल्स तो हमारा इन दोने में से कोई पर नहीं के तो मैं अब इसको रफ करता हूँ अब नौ बी पार्ट बी पार्ट में तीनों जो है वो पैरलल में कनेक्टेड है तो यह हो जाएगा यह है अगर आपको यह कन्फीजन है कि वह यह फोर्मुला नहीं से आया सब यह सीरीज का फार्ट पार्ल का यह होता है क्यों आप लिख रहे हो उसके लिए आपको मेरी कुछ लिए वीडियो देखने करेंगी जिसा मैंने आपको सीरीज का पूरा पार्ट कोन संता है ऑगा है one by six plus one by six plus one by six clear okay LCM is six उपर क्या जएगा one plus one plus one that is three by six it means one by two अब यहां पर बहुत जादात में जो students हैं वो बल्टी करते हैं ठीक है क्या प्रफ प्रफ गया है यह वंगार प्रफ इस इकोल तुक्राइब यह यह ना प्रफ्र प्रफ इस इकोल टूब टूब इस प्रफट कर दो यह नहीं दूब सब्सक्राइब करते हैं ठीक है यह आप योग मत कीजिएगा अब से इसका मतलब जो हमारा सेकंड केस है उसकी वेलिवाइए टू तो यह भी हमारा है रिक्वाइड है जो कॉंबिनेशन है वो नहीं है ठीक है ना थर्ड केस अब देखो यहां पर हो क्या रहा है अगर मैं करण्ट यहां से फ्लो करवाता हूं तो यह एक जंक्शन एक ठीक है इसी तरीके से पॉइंस भी यह एक जंक्शन ठीक है छे से पता कि कॉंसा सीरीस में है कुंसा प्यादल में इसकी इसके लिए क्या पंसेट है कि जहां पर करण्ट डिवाइड हो जाएगा वो दो वायर जो है पैरल्ल में क्लियर हो गया तो अब क्यूंकि आइवं गया इन दोनों के पास आई टू गया है इन दोनों के पास अब वापे से फ्लो हो के वी पर बी एक और जंक्षिन यहां पर आई लेगा यह जो होगा यह आई होगा यह आई वन आया और यह आई टू आया बात समझा रही है तो आप इसी सर्केट को हम आगे सौल करते हैं तो मुझे यह तो पता चलिए कि आउट आए टू आए टू जो है ओ आइड वन आप तो सी पाट अगर में लेता हूँ तो रजिस्टनस इंस इगोल टू आइड प्लस आई टू विच मीन शिक्स प्लस इगोल टू तो टू तो तो आप कि क्योंकि दोनों का जो सम है वो 12 जैसे 6 प्लस 6 तो मैं दोनों को हटाकर एक रेजिस्टर जोड़ देता हूं यह भी कस्ता हूं बात समझागी है क्लियर हो लिए ना बात क्योंकि दो खरीदने में जो मेरा मेरी कॉस्ट फॉर एक दोर पे लगते हैं क्योंकि दो क्यों कर रहा है वो एक रिस्टर काम करेंगा क्यों कि यह पास हुआ है आरे से ही मतलब इन दोनों से यह था टीक है तो रिस्टेंस एक पैरलल इसके साथ पैरलल में है तो पैरलल का फॉर्मला लग गया तो वन बाई आरेश इस वन बाई 12 वन बाई 6 ऐल्सियों इस 12 वन प्लस टू फ्री बाई 12 ओ तो वन बाई आर्पी इस इपोल टू वन बाई 4 आर्पी इस इपोल टू फॉर्स प्लियर वह तो जो हमारे ये वाला केस यह हमारा फॉर्स पार है का मुझा है को डोतित मुझा तो यह हमारा केस औरकोर और पार ल्ए मैं गया है वहां अधिन दिश्यमं है यहां सी जब करेंट आई फ्लो गूआ तो करेंट इसको मिला उसके वार यह जंशन रीडियर और एक यह जो जो करेंट आया था यह दिवाइद हो जाएगा आई वन अब करेंट डिवाइड हो गया तो यह दोनों वायर जो एक्ट तो सिंबल सी बात है ठीकर देखना है करेंट काम रहा है ठीक है ओके नाव डी पार्ट 1 by rp is equal to 1 by r2 plus 1 by r3 अब r2 कितना है यह पास 6 r3 6 lcm6 1 plus 1 2 by 6 is equal to 3 1 by 3 तो rp कितना है यह पास अब मैं इन दोनों की जगा पर एक रिजिस्टर जोड़ सकता हूं 3 अब तो मैं इन दोनों की जगा पर आट वायर पास वो है 3 तो मैं दो ना यूस करके एक यूस कर लगता हूं सिदर से था ठीक है ओके नाओ अब आता है यह आप यह फैनली इसको इसको डाब लगा है तो rs is equal to r1 plus rp दे रहा हूं ठीक है जी भाई इसका जो इकोलिम रेस्टेंस होगा वो इसके साथ तो सीज में इनेक्टेट है ना ना समझा भी यह तो सीज में ना इन दोनों की जगए एक लगा दिया वो एक वायट से नेक्टेट होगा ना मतलब अब जो इसका सिमिलर सरकी डाइग्राम बनेगा वो यह बनेगा यह जाएगा आरवन यह जाएगा आरपी आरपी के वैल्यों इस थ्री ओम्स और इसकी है शेक्स वह समझागे तो देखो शिक्स प्लस थ्री नाइन ओम्स दो की हमारी रिकवायड वेल्यू थी ठीक है तो इसका मतलब यह हमारा दूसरा पार्ट है कि इस तरीके से हम सर्कृट सॉल करते हैं ठीक है अब यहां पर तो हमने खुद ऑप्शिन्स चूज की हैं जहां पर आपको सर्कृट एगन होता है ठीक है अब उसको हमें खोलना कि इस तरीके से सर्केट को ठीक है वहां तक भी पहुंचेंगे अब धीरी दिरे का करेंगे मैं आगे आगे बढ़ता जाओंगा थोड़ा सब कुछ समझ आ जाएगा इसको नोट कर लिए है ओके नाओ वी हैव इसको नोबर टू यह हमारा सर्केट डियाग्राम है जो कि हमें गिवन है इसमें करेंट फ्लो कर रहा है आई ओके तीन रजिस्टर्स हैं आरवन आर्टू आर्ट्री ओके बैटरी लगी होई है जो कि दो गुल्ट प्रवाइं ठीक है और इन तीनों की अब मुझे इसमें क्या करना है मुझे इसमें टोटल रजिस्टेंस करना है और इकलें प्रशिस्टेंस का अब नहीं आएंगे आप चाहें तो जा सकते हैं सिंपल आर निकल जाएगा ओंसला लगाईए वी पता है आर पता है आई आजाएगा एक बहुत सिंपल हो जाता है उसके बाद तो फर्स्ट क्या है कि टोटल रेसंस कैसे क्या आप यहां पर मुझे कैसे पता है कौन सा सीरीज में है यह देखना है मैंने आभी आपको पहले क अब यहां से कुछ पार्ट करेंट यहां जाएगा और कि इसको बोल दिया आई तो एच चीज तो प्लेर होगे कि यह जो दो वायर्स है यह पार्लेल में अच्टेड ए ठीक है और जो करेंट यहां जा रहा है वही करेंट आर्थी वह भी मिल रहा है आई टूट फिक है और आई वन जो है यह आंकि और आई टू दूनों पिट से एड होके आई बना रहें एट वह इसका मैं एक और डाइग्राम बना सकता हूं which is similar to this circuit हो क्या होगा यह हमारी बैटरी होगी है ओके और यह बनेगा कि इस तरीके से और एक सब्सक्राइब और एक ही होगा यह जाएगा आरवन आरटू अब और ज्याद़ सिंपल होगे बात समझा रही है तो इस तरीके से हम सर्केट को खोलेंगे और सिंक्लिफाइब गरेंगे अब खुद के लिए अपने लिए ठीक है देखो आर्टू और आर्ट्री को सेंव करेंट मिल रहा है आई टू तो यहां पर भी क्या होगा जो करेंट आई यहां जा रहा है वह इस जंक्शन से डिवाइड हो जाएगा आई सीरीज कॉंबिनेशन और इसका जो रजिस्टर हो इसका जो रेजिस्टेंस होगा वह आर्वन के साथ पैरनल कॉंबिनेशन बनाएगा क्यों क्योंकि करेंट डिवाइड हो गया देखो तो इस वाले वायर में जितनी भी रजिस्टर आप लगा देंगे वह सब सीडिस में हो क्यों कि आप पता है कि आर्टू आर्थी जब वो सीरीज में है तो क्या हो जाएगा आर्टू प्लस आर्थ्री डाट इस थर्टी प्लस थर्टी इस इकोल टू तो अब मैं आर्टू आर्थी की जगह पर ना एक रजिस्टर लगा सकता हूं कि जिसकी वैलियू होगी सिक्स्टी रोंस आर्स समझाया है आर्स कि लिए वह दो की जुरूती है जब काम एक से सलब्राइट ने दो की का जुब जबता है आप यह और यह इसके साथ पार्वल rp is equal to 1 by rs plus 1 by r. बहे पार हुल है ठीक है? ओक ना 1 by rp is equal to rs is 60, r1 is 30, lcm is 60, 1 plus 2 that is 3 by 60, 20. तो 1 by rp is equal to 1 by 20, it means rp is equal to 20 ohms. प्रेह रुए हुआ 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 है, तो फाइनल आंसर होगा, रिजिस्टेंस के लिए वो होगा 20 ohms. कोई डाउट है समां? इस तरी इस तरी ते 100 के आगे और भी हम करेंगे जो और थोड़े से जाधा कॉम्लिकेटेड होगे जो बोर्स भी लेवल कराते इस से जाधा बोर्स में आते नहीं है तो इसको लिख लीजिए को के सुन्स नाओ नेक्स्ट क्वेशन अभी क्वेशन देखो आप सरके डाग्राम देख रहे होंगे बहुत सिंपल क्वेशन है आपकी एंजी आटी का शारी एक्जैंबल है ओके तो बहुत सिंपल है देखने से भी बता चल रहा है कि यह दोनों कॉम्बनेशन पैरलल है और इसका जो रिजल्ट्इंट होगा और जो इनका रिजल्ट्इंट होगा सबस्कों अको इसको मुझे आपको बतानी की शुरूरत नहीं है मुझे लगता है कि आपको यह समझतों आ गया होगा अब बस इसका मैं इक्वउलेंट सरकेटैग्रम बना देता हूं मिलर्षयां घि तो मुझे तो ये सरके डियाग्राम इस तरिके से भरीवा मुझे सब्सक्राइब करें इन दोनों का जो रेजिस्टेंस आता है रे वन और इन तीनों का य। तो यह जाएगा रपी टू अब इन दोनों को आप आप सॉल्व करेंगे आरेस इस इपोल डू आर पी वन प्लस आर पी टू कोई दिक्कत नहीं है इसमें तो आपका जो आंसर आए ला हो आए ला है वह है इसके बाद क्योंकि हमारे पास वैल्यू दी गई है पिछले कुशन में भी बैटरी की वैल्यू दी गई थी तो बोलता ह है कि करेंट कर लो इसका तो करेंट के लिए आप क्या करेंगे क्योंकि हमारे पास रजिस्टेंस है ठीक है तो हम सिंप्ली ओम स्लॉप पुट करेंगे वी इस वेल और आई अन्नोन आर इस एटीं तो 12 वाइटीं इस इकूल तो आप इसको जब दिवाइड कर लेंगे तो आ क्योंकि हम सिर्फ अभी सर्केट को डील कर रहा है इसलिए मैं इसको आगे नहीं बढ़ा रहा हूं और जिसको ओम स्लॉप मालों में वह इसको खुद आगे बढ़ा देगा ठीक है अगर प्रॉब्लम आती है तो मेरे सुडेंस उससे डिर्क ली बूट सकते हैं और जो मेरे अब यह जो सर के डायग्राम है यह बहुत सिंबल है ठीके बहुत सिंबल कोचंद है बट डायग्राम देखने पर ना पुछ स् स्टूबूंप को क्या होता है और जानातर चलिओं कों से अ जा रहा है कि बही करनंट कहां-सर शीरिज में कौं मैं से समई यह नहीं आ रहा ठीक है यह एरो शो कर रहा है कि A से करण गया और यह एरो शो कर रहा है बीपर आया ठीक है जो information required है वो हमारे पास है ठीक है अब इसका पहले हमें जो circuit diagram है उसको simplify करना है ठीक है अब simplify कैसे करेंगे हमेजा याद रखना कि जब ऐसा कोई कोशन आये तो उसके आप पहले टर्मिनल्स चेक करना कहा है उन टर्मिनल्स को ओपन करने की कोशिश करना ठीक है अगर वो टर्मिनल्स ओपन हो जाते हैं तो आपका circuit diagram बहुत इजी हो जाएगा ठीक है इसको हम बोलते हैं ना इसको इसको थाके यहां रख सकता हूं और इसी तरीके से यह जो आपके मैं ऐसे रख सकता हूं बेसी बने जाए दोनों वायर्स को यह दो दो टर्मिनल्स तरीके से ऐसे करते हैं तो मैं यह diagram आपको बना के दिखा देता हूं कि after opening the terminals मेरा जो diagram बनेगा वो क्या बनेगा ठीक है यह हो जाएगा A यह हो जाएगा B यहां मेरा R3 है ठीक है यहां आर बन है और यहां आर 2 करेंट का से जा रहे है ए से जा रहे है ऑपस बीबर पहुंच सका ना अब कुछ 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 एअव ना शुरू हुआ तो अब देखो यहां बर अगे मुझे क्या रिखना कि करेंट ना डिवाइड हो रहा है है जंक्षन पूझे पता चल गया है कि विए बर इसका मतलब क्या है कि ये जो ढाइश है यह दो आर्वन को करेंट सीरीज कॉंबनेशन में है इसका मतलब आर प्लस आर इस इकोल टू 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 रही बात अब मैं इन दोनों की जगा पर इन दोनों की जगा पर एक रेजिस्टर जोड सकता हूं जिसके वैल्यू होगी टू आर आप समझा रही है मैं उसको सिंप्लिफाई कर रहा हूं मेरे अपने लिए एक रेजिस्टर जोड़ती है जिसकी वैल्यू है टू आर ठीक है अब यह दोनों पैरल्ल में आपको दिख रहे क्योंकि करेंट डिवाइड हो चुका है एक तब क्या वजाएगा वन बाय आर पी इस इस एक वाइश प्लस वन वाइए आर ठीक है अन्याश की वैली टू आर है और अध्रीकी वैली आ ठीक है तो यहां पर क्या जाएगा वन प्लस क्या प्लस तु कितना हुगया थ्री अपॉन अग्या थू आप इस हो जाए है को फोगे इस पोगेंचे तो बन बाय आर पी इस एकोल टू थ्री वाइट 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 यह हमारा फाइनल रजिस्टेंस होगा इस सब्सक्राइब आप समझा गी यह बहुत इस तरीक से हमें सॉल्ट करने होते हैं यह देखने में तो बहुत इस बहुत सिंपल लगेगा बट जब आप इसको करने मैं इसको सीरीज में कौन से जा रहे हैं तो इसी लिए हमें इसको सिंपलिफाइब करना पड़ेगा ठीक है क्लियर होगा अच्छा इसको लिए अगर मैं इसको थोड़ा सा और आगे इसी तरीके से और लूप्स बना दू तो यह क्लास्ट का कॉश्यन है क्रिचॉस लॉग क्योंकि हम उस्टा यूज कर रहे हैं इसमें छोटा लॉब है और क्योंकि हमारा क्लास्ट है तो हम इसको उसी तरीके से सॉल्ट करेंगे तो अगें करेंट देखो इस सर्किट में आर मन आर टू, आर त्री, आर फॉर, आर फाइव, आर सेक्स ठीक है आप इंफिनिटी तक है यह जो लूप है न सुतरीकर से लूप जोड दर जोड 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 जोर जोड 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 कितना भी आली जा बाइस तो अब भी, हमनेन mist क्या लिए एकुक है यह त तो इसमें क्या कहां ब्लू सेम है that is one clear okay so we know that r1 is equal to r2 is equal to r3 is equal to r4 is equal to r5 is equal to r6 is equal to one ohms clear one ohm ले लो या 2 ohms ले लो या होगी नहीं होगी बड़ मैंने दिमाद से नहीं नहीं जो भी है अब इसको इसी वेल्यू के हिसाब से सौल करने की कोशिश करते हैं कि क्यूंकि करेंट ए से पास हो रहा है और यह जंक्शन में ने सामने क्रीट हो गया एक तो यहां पर जो करेंट आई फ्लो रहा था वो है कि इसका मतलब बहुत बहुत क्लियर है कि जो आई टू वाली आम है यह पूरी की पूरी आम इस आई वन वाली आम के साथ पैरलली कॉंबिनेशन बना रही है यह क्लियर हुआ फिर से समझो एक बात क्यूंकि यहां पर इस जंक्शन पर करेंट जो है डिवाइड हो गया आ पाइटू वाली पूरी जो वायर है यह पूरी वायर इस आई वन वायर के साथ पैरलल कॉंबिनेशन बिल्ट करके चल रही है यह फिर होगी बात ठीक है तो मतलब एक जो स्टेप था होनने प्लियर कर लिया इट मेंस आर फोर आर फाइव और आर शेक्स आर इन सीरीज कॉं आर फोर कितना है यह पास वन प्लस वन प्लस वन दाट इस कि थ्री ओंस कि इसका मतलब यह कि मैं एक ऐसा ही सची डाइगरम बना सकता हूं जिसमें हां धंजी को यह पर एक रेजिस्टर लगा हुआ है यहां पर एक रेजिस्टर लगा हुआ है यह हमारा के है और एक रीपिदिय जलका देता हूं इस तरि जिसकी है रांकी सब्ल्वर अ अ कि वे रोभी बात तो यह जो मैं इसका सिमिलर सर्केट है तो यह बट सिंपलिफाइड सर्केट बोल सकते हैं इसको किया है ओके नाओ अब जो वैल्यू मेरे पास आई है यह दाट इस आरेस दिस दिस आरेस इस इस इन पैरल कॉंबरेशन विद इस आर्टू बात समझा भी तो मैं इन दोनों को सॉल कर सकता हूं यह ठोकी है ठीक है तो बन अपॉन अपॉन आर्प इस प्लस वन अपॉन अपॉन आर्टू ठीक है आर्टू मतलब 1 by 3 plus 1 upon 1 कोई डाउट तो नहीं 1 by 3 plus 1 by 1 तो हमारा तो आंसर है क्या जाएगा एल्सियम ले जा हमने तो 3 आ गया उपर आ गया 1 plus 3 that is 4 upon 3 ठीक है 1 by rp is 4 by 3 so rp is equal to 3 by 4 ohms इसका मतलब यह है कि मैं इसको भी हटा कर इसको भी हटा कर मैं एक रिजिस्टर जोड़ देता हूं जिसकी वैल्यू 3 by 4 ohms इसको हम स्टेप आ स्टेप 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 सिंप्लिफाइब करते जा रहे हैं circuit को clear हुआ ओके आगे बढ़े है ठीक है इसको रफ तर देते हैं क्योंकि यह values हमारे पास हैं जिसको लिखना होगा वो यह वीडियो को फिर से प्ले करके पास करके लिख लेजएगा पहले समझना है अब देखो अब क्या है कि अब तो बहुत सिंपल होगा करेंट एसे गया आप इस वन इस वन इस वन जितने भी हैं अमारे तीम रिजिस्टर्स यह सब सीरीज में गनेक्टड तो अब हम डिरेक्ट फ़ॉबला लगा देंगे रिजिस्टेंस इन सीरीज इस इकोल टू रवन रवन अब याद रखो इसको में सर्केट आमारे यह है ठीक है अर्वन प्लस अर्पी प्लस अर्थी ठीक है मतलब बन प्लस थ्री बाइ फ्लस वन एल्सियों लेलों सिंपल मैथमेटिक्स है ठीक है यहाँ जाएगा फॉर प्लस थ्री प्लस फॉर ठीक है कितना आ गया प्लस थ्री प्लस फॉर एलेवन वाइवन वाइव और वोग्स वो जो तुम्हारा फाइनल रजिस्टेंस आया ना इस सर्केट का वह वह फॉर वोग्स है समझाय किस तरीके से करने होगा है ऐसा कोषिन वोट्स में आया नहीं है बट फिर भी हमें समझना चाहिए कि कौन सा सीरीज में जा रहा है रिजिस्टर और कौन सा पारल्ल में जा रहा है तो याद रखना क्या आप नोटिस कर रहा है आपको कि करण कर डिवीजन इस वीडियो से आपको में भी ये समझ आया हो how to solve these type of numericals in चुटकी, clear हुआ, okay, thank you.